उत्तरकाशी सिलक्यारा टनल में फंसे मजदूरों की सकुशल वापसी के लिए देश भर में दुआओं का दौर जारी है। रेस्क्यू टीमें भी दिन रात अपने काम में लगी है, जिसका नतीजा है कि आज बारहवें उत्तरकाशी से बड़ी खबर मिलने की उम्मीद है। अनुमान है कि आज टनल में फंसे मजदूरों को सकुशल बाहर निकाल लिया जाएगा। इसे देखते हुए सीएम धामी भी कल से ही माताली में मौजूद है। सीएम धामी पल के रेस्क्यू की अपडेट ले रहे हैं। बताया जा रहा है कि अभी मजदूरों को रेस्क्यू करने में पाँच से छह घंटे लग सकते हैं। रेस्क्यू टीम मजदूरों से कुछ ही मीटर की दूरी पर है। फिलहाल टनल में ड्रिलिंग का काम जिस सरिये के बीच में आने से रुक गया था, उसे काट लिया गया है। अब तेजी से ड्रिलिंग का काम किया जा रहा है। इसके साथ ही उत्तरकाशी सिलक्यारा में मजदूरों के इमरजेंसी एयरलिफ्ट के लिए चिनूक की तैनाती भी की गई है। सीएम धामी भी कल से उत्तरकाशी सिलक्यारा में मौजूद है। इसके साथ ही केंद्र से सात सदस्यीय विशेषज्ञों की टीम भी सिलक्यारा पहुंच चुकी है। इसमें कई टेक्निकल एक्सपर्ट शामिल है। इस टीम के साथ केंद्रीय मंत्री वीके सिंह भी उत्तरकाशी पहुंचे हैं।
हम अभी कोशिश ये कर रहे हैं कि 45 मीटर से आगे 6 मीटर और जाने के लिए जो पाइप की असेंबली हमको वेल्ड करनी होती है वो हम इस समय तैयार कर रहे हैं। रात में हमें एक छोटी सी बाधा आई थी जिसमें 45 मीटर के मुंह पर कुछ लेटिस जो स्टील का स्ट्रक्चर है जो इसकी सेफ्टी के लिए बनाया जाता है आर्च में, वो सामने आ गया था। उसको उस वहां पर अंधेरे के ऑक्सीजन लेस एनवायरनमेंट में काटने में रात हमें छः घंटे लगे, लेकिन मुझे खुशी है आपको बताते हुए कि वो सारे हिस्से को हम वहां से साफ कर चुके हैं।